Hello dear friends, so once again welcome back to my YouTube channel Sudhir Defence Academy. सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। प्यारे साथियों, बहुत सारे बच्चों के डाउट्स, बहुत सारे बच्चों की क्वेरीज, सर Enrollment list आएगी या नहीं आएगी, Airforce का जो पेंडिंग रिजल्ट है वो कैंसिल कर दिया गया है या नहीं, सर क्या उसके कितने चांसेस हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी कोई भी नोटिफिकेशन नहीं है इसके regarding, but indirectly air chief marshal और इन लोगों ने बोल दिया है, उससे संबंधित सारे डाउट्स, बहुत सारे बच्चों की एक बहुत बड़ी क्वेरी कि sir exam, exam notification Airforce का नोटिफिकेशन की नई डेट 24 जून आ चुकी है, सर क्या एग्ज़ाम जुलाई में पॉसिबल है? बहुत सारे लोग जुलाई में एग्ज़ाम बता रहे हैं, 22 जुलाई, 24 जुलाई। ये इसमें कितनी सच्चाई है? तो मैं सबके बारे में आपके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनके बारे में सारे डाउट्स एकदम वैलिडिटी के साथ क्लियर करने वाला हूं। जो मुझ पर बिलीव करते हैं और मेरे चैनल को फॉलो करते हैं उन सभी भाइयों को और मेरे साथियों को बहुत सारा प्यार and thank you so much for your eternal love and support. और मैं अनडाउटेडली बिना किसी भ्रम और बिना किसी झूठ के आपके साथ बिल्कुल रियलिटी के साथ में और विद प्रूफ सारी चीज़ें करने ब-, बताने वाला हूं, तो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहला और सबसे बड़ा क्वेश्चन, सर Airforce का रिजल्ट और Enrollment list, इसके कितने ज़्यादा चांसेस हैं अब आने के, या क्या सर ये कैंसिल कर दी गई हैं? क्या हमें ये मान लेना चाहिए कि जिन लोग बच्चों ने रिजल्ट Airforce का एग्ज़ाम दिया था 12 जुलाई से 18 जुलाई को, क्या अब वो कैंसिल हो चुका है? क्या रिक्रूटमेंट बंद हो जाएगा या बंद हो चुका है 2021 का कम्प्लीटली? क्या Enrollment वाले बच्चों को बिल्कुल ये मान लेना चाहिए कि सर क्या वो क्लोज हो चुका है? तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, सिचुएशन के अकॉर्डिंग, अभी जो सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग जो चल रहा है टीओडी tour of duty के खिलाफ जो भी प्रदर्शन या जो भी गवर्नमेंट का एक ला-, मा-, डायरेक्टली जुड़ने का, कैंडिडेट्स के साथ में चीज़ें साझा करने का, प्यारे साथियों Enrollment list का अभी आप पूरी तरह से ये नहीं कह सकते कि उसको कैंसिल कर दिया गया है। ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कह रहा हूँ, प्लीज़ आप पेशेंटली वेट करिएगा जब तक कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आ जाता। अभी बिल्कुल भी वो बच्चे आशा मत खोइएगा जो ये मान चुके हैं कि सर अब Enrollment नहीं आएगा और ख़त्म हो चुका है। Enrollment list इसका मतलब ये कोई एग्ज़ाम नहीं था, इसका मतलब ये फाइनल स्टेज थी। गवर्नमेंट इस पर 100% विचार कर रही है। मैं आपको बता दूं, उन सभी बच्चों को मौका दिया जाए जो Enrollment list का वेट कर रहे हैं उनकी ज्वाइनिंग कराई जाए, और जो बच्चे रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, रिजल्ट पर थोड़ा संशय बना हुआ है कि जो रिजल्ट हुआ है उसको कैंसिल कर दिया जाए और फिर से एक नया इंटेक जो 24 जून से वैकेंसी आ रही है प्यारे साथियों, वो इंटेक कराया जाए। लेकिन मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, Enrollment वाले बच्चे प्लीज़ जब तक Airforce आप बिल्कुल परेशान तब तक मत होइएगा जब तक कि ऑफिशियली नोटिफिकेशन Airforce की ऑफिशियल वेबसाइट पर अवेलेबल नहीं हो जाता प्यारे साथियों। और दूसरा सबसे बड़ी बात, ऑफिशियली जो Airforce की साइट है central airman selection board CASB, जब आपका 1% मान लेते हैं Enrollment यदि कैंसिल भी होगा या कुछ भी होगा, अभी तक बच्चों में कंफ्यूजन है। सबसे पहले दिन जब टीओडी लागू हुआ तो ये पूछा गया कि sir what will be for those candidates, what will do those candidates who are waiting for results and enrolment list. तो आंसर क्या था उसे ध्यान से आपने सुना होगा, एयर चीफ मार्शल ने बोला था those candidates who are waiting for result and pending exams, उसमें Enrollment की बात नहीं थी, they will be considered और कंडक्टेड ओनली फ्रॉम टीओडी। उन्होंने बोला था कि टीओडी के अंतर्गत माने जाएँगे। इसका मतलब यह है कि Enrollment को आप उससे कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। कहीं भी आप मुझे बताइएगा, डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये कहीं बोला नहीं गया कि Enrollment Cancelled है, आप पूरी तरह से बिल्कुल भी ये नहीं मान सकते अभी। और इसीलिए पेशेंटली प्लीज़, यदि कैंसिल भी होती तो Airforce ऑफिशियली उसको डिक्लेयर करेगा, प्रॉपर तरीके से बताया जाएगा कि exams and enrolment list who was conducted और who was conducted from, uh, twentieth July to eighteen July has been cancelled and new recruitment will be done only on the basis of tour of duty. तो प्यारे साथियों अभी बिल्कुल आशा नहीं खो सकते हम लोग। दूसरा क्वेश्चन सबसे बड़ा, सर रिजल्ट वाले बच्चों का क्या हो सकता है, क्या ये रिजल्ट का पॉसिबिलिटीज़ है? प्यारे साथियों पॉसिबिलिटीज़ हैं, बट <coughs> रिजल्ट को कैंसिल भी किया जा सकता है यदि आप लोगों का इसमें, अ, एक, अ, क-, सहयोग कह लीजिए, अदरवाइज ये कह लीजिए गवर्नमेंट के मूड के ऊपर है, गवर्नमेंट का क्या विचार है। बट 100% गवर्नमेंट इस बारे में विचार कर रही है कि वो सभी बच्चों को जो 2 साल से रिजल्ट का वेट कर रहे हैं और Enrollment list का वेट कर रहे हैं उन्हें निराश नहीं किया जाएगा और 100% इस पर विचार किया जा रहा है और किया जाएगा। दूसरा सबसे बड़ी बात सर, Airforce की न्यू वैकेंसी 24 जून से आ रही है, बिल्कुल 100% राइट है। ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया गया है Airforce के चीफ के द्वारा और हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ जी के द्वारा ऑफिशियली डिक्लेरेशन कर दिया गया है। प्यारे साथियों, बच्चों की फीलिंग्स को और बच्चों की भावनाओं को, बच्चों के हितों को देखते हुए उन्होंने बोला कि हम जल्दी ही रिक्रूटमेंट करने वाले हैं। ट्वेंटी जून को सबसे बड़ा क्वेश्चन सर, कितनी वैकेंसी है? अप्रॉक्सीमेट 4000 वैकेंसी होंगी, मैं एग्जैक्ट आपको बता रहा हूँ। 3500 से 4000 वैकेंसी, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं है।
पहला जो रिक्रूटमेंट होगा Airforce के लिए 3500 से लेके 4000। एज रिलैक्सेशन आपको पता है गवर्नमेंट ने बढ़ा के 17 से 23 और अभी फाइनली और भी विचार किया जा रहा है 25 साल तक। 21 से पहले 23 किया गया, 23 से 25 किया जा रहा है। प्यारे साथियों, एज रिलैक्सेशन का मुझे लगता है कोई इशू नहीं रहेगा। दूसरा सबसे बड़ा इसी में एक क्वेश्चन और है एज रिलैक्सेशन, क्या सर ये आगे भी इतना ही रहेगा हमेशा के लिए 25? नहीं प्यारे साथियों, ये इस बार इसलिए दिया जा रहा है कि जो 2 साल से कोरोना की वजह से एग्जाम को नहीं दे पाए उन बच्चों को मौका मिलना चाहिए, लेकिन नेक्स्ट टाइम से ये बिल्कुल नहीं लिया जाएगा, उतना ही किया जाएगा 17.5 से लेके 21 साल तक। क्लियर हुआ कि नहीं? दूसरी बात, यदि मैं वैकेंसी की बात करूं तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं 3500 से 4000 एग्जैक्ट डेटा के साथ में प्यारे साथियों 4000 पर होने वाली है। जो बच्चे अभी ट्वेल्थ टेन प्लस टू करके आए हैं tour_of_duty के अंतर्गत, सर क्या नॉर्मल रिक्रूटमेंट नहीं होगा? प्यारे साथियों नॉर्मल रिक्रूटमेंट बिल्कुल नहीं होगा, मैं स्पष्ट शब्दों में आपको बता देता हूं। नॉर्मल रिक्रूटमेंट का मतलब जैसे पहले भर्ती होती थी, सर क्या कंप्लीट भर्ती जो 4000 कैंडिडेट्स के लिए आएगी क्या वो tour_of_duty के अंतर्गत हो तो, तो होगी? यस, कोई भी भर्ती नॉर्मल पहले की तरह अलग से वैकेंसी नहीं आएंगी। इस बार जितनी भी वैकेंसी होंगी वो tour_of_duty के अंतर्गत भरी जाएंगी। I hope आप सब अवेयर हैं tour_of_duty से। दूसरा सबसे बड़ा क्वेश्चन कि सर क्या एग्जाम जुलाई में होने जा रहा है? प्यारे साथियों एक्यूरेटली मैं आपको बता देता हूं, अगस्त के सेकंड वीक के बाद एग्जाम कंडक्ट होगा। मान लीजिएगा फिफ्टींथ और एटीन्थ अगस्त से 25 अगस्त के बीच में एग्जाम कंडक्ट किया जाएगा। जुलाई में बिल्कुल भी पॉसिबिलिटीज़ नहीं है और ये मैं अंदाज़ा नहीं लगा रहा हूं प्यारे साथियों। फिफ्टींथ अगस्त के बाद एग्जाम होगा। आप बिल्कुल भी किसी की बातों में आकर या कैसे भी परेशान नहीं रहना है। 15 अगस्त के बाद एग्जाम होगा और मैं ये भी बता देता हूं गवर्नमेंट इस इंटेक को बहुत जल्दी करने की सोच रही है और आपको फरवरी मार्च 2023 में ज्वाइनिंग की बात की जा रही है। ये जो नेक्स्ट वैकेंसी 24 जून को जिसका नोटिफिकेशन आने वाला है उसकी ज्वाइनिंग फरवरी, जनवरी और फरवरी में ही हो जाएगी। एग्जैक्टली सर क्या चेंजेस आएंगे इस बार, सबसे बड़ा क्वेश्चन मैं आपको क्लियरली कर देता हूं, ये बात किसी को बिल्कुल भी पता नहीं, बट चेंजेस बहुत ज़्यादा नहीं है। 24 जून को जो रिक्रूटमेंट आएगा, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन होगा, उसमें सारे डाउट्स आपके क्लियर हो चुके होंगे प्यारे साथियों कि कैसे कैसे एग्जाम होगा। बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं है, पहले की तरह ही एग्जाम होगा, सारी चीज़ें। एक और बहुत बड़ा क्वेश्चन सर, परसेंटेज के बेसिस पर तो नहीं होगा? बिल्कुल नहीं, सभी के एडमिट कार्ड आएंगे प्यारे साथियों। जैसे पहले Airforce का एग्जाम हो रहा था, ऑनलाइन एग्जाम ही होगा, ऑफलाइन एग्जाम नहीं होगा, परसेंटेज के बेसिस पर नहीं होगा। जैसे पहले क्राइटेरिया था कि आपको टेन प्लस टू कंप्लीट होना चाहिए विद पीसीएम, और बाई ग्रुप के लिए पीसीबी भी चल जाएगा, ट्वेल्थ होना चाहिए केवल। इसी तरह से सेम रिक्रूटमेंट होगा। 24 जून को नोटिफिकेशन अवेलेबल होगा, फॉर्म कब से भरे जा सकते हैं उसमें दिया होगा, ये भी कंफर्म, और ये भी सारी चीज़ें कंफर्म होंगी कि स्टेज फर्स्ट में क्या होगा, स्टेज सेकंड में जीडी ग्रुप डिस्कशन में क्या होगा, स्टेज थर्ड में मेडिकल डायरेक्ट होगा या फिर मेडिकल पहले होगा और उसके बाद। सुनने में आ रहा है कि मेडिकल को आपको डायरेक्टली कराया जाएगा, ठीक है ना। इसका मतलब यह है कि मेडिकल आपको बार बार चक्कर नहीं काटने होंगे। और टाइम को देखते हुए फरवरी 2000 मार्च 2023 तक आई होप इस इंटेक की ज्वाइनिंग हो चुकी होगी प्यारे साथियों tour_of_duty के अंतर्गत। और नेक्स्ट ईयर से बिल्कुल सेम जैसे दो इंटेक पहले आते थे वो सिस्टमेटिकली आते रहेंगे, कंटिन्यूसली आते रहेंगे प्यारे साथियों। और एक सबसे बड़ी बात मैं फिर से बहुत ही ब्रीफली रिपीट कर देता हूं कि सर अभी हमें क्या करना चाहिए। मैं उन बच्चों के लिए कहना चाहूँगा जिनके पास मौका है, प्यारे साथियों पूरी जी जान लगा दीजिए पूरी ताकत से। जो रिक्रूटमेंट आएगा उसके बाद गवर्नमेंट बहुत विचार कर रही है कि आपको जो भी tour_of_duty के अंतर्गत जाएगा उसको बाकी की जो स्टेट गवर्नमेंट्स की नौकरियां हैं, यूपी पुलिस हो गया, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स हमारी जो पैरामिलिट्री फोर्स है उसमें आप सभी को मौका दिया जाए, टेन परसेंट का रिजर्वेशन देने की बात गवर्नमेंट कर रही है। और भी उसमें बड़े बदलाव उन बच उनके लिए जो डायरेक्ट आ, चार साल कंप्लीट करने के बाद आएंगे प्यारे साथियों, उनको बहुत सारी जो गवर्नमेंट की अथॉरिटीज़ हैं एज अ सेकंड आप कह सकते हो पूरी गवर्नमेंट नहीं but as a semi governmented जो पोस्ट है उन पर रख लिया जाएगा, सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। तो मैं पॉजिटिवली बात करूंगा तो आप पूरे मन से जो टेन प्लस टू करके आए वो तैयारी शुरू करिएगा। ये एक बात सच है, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं होगा प्यारे साथियों तैयारी करने के लिए। और बहुत ज़्यादा आप ये नहीं सोच सकते कि चौबीस जून को जो वैकेंसी आ रही हैं उनमें टाइम बहुत होगा, बहुत नहीं होगा। वैकेंसी जितनी पहले आती थी उससे ज़्यादा ही है, मैंने पहले ही ऑलरेडी बता दिया है। चार हज़ार से कम नहीं है, उससे ज़्यादा ही हो सकती हैं। पैंतीस सौ मिनिमम थर्टी फाइव हंड्रेड मतलब चार हज़ार। और ये बात जो एयरफोर्स चीफ है उन्होंने पहले ही बता दिया खुल के, जब जिस दिन उन्होंने tour_of_duty को डिक्लेरेशन किया था। और बाकी आपके जो भी डाउट्स हैं मैं कोशिश करूंगा आप सभी के डाउट्स को क्लियर करने की। जो जो इन्फॉर्मेशन मुझे मिलेगी मैं उसके बारे में आपको बहुत जल्दी अपडेट करता रहूंगा प्यारे साथियों। एक बार चैनल को प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना होगा। एंड आपके प्यार और सपोर्ट के लिए मैं आप सभी का तहे दिल से आभारी हूं। थैंक यू सो मच। जय हिंद।